ये बड़ा प्रश्ण है मेरे साथ बात करने के लिए आज कौन कौन जुड़ा है डॉक्टर सुधान शुत्रवेदी मेंबरा पार्लिमेंट भारतिय जिन्ता पार्टी के राजेसवास्तान्त नहां प्रवक्ता है अनुराग बदोरिया मेरे साथ है समाजवादी पार्टी के बड़ा बयान दे दिया है ममता बेनर जी के बयान को लेकर क्योंकि आसाम जलाने की बात करी थी कि दीदी आप धमका कैसे जखती है आसाम को धमकाने की हिम्मत कैसे हुई आपकी ममता बेनर जी हमें लाल आंखें मत दिखाईए ये का है भारत को जलाने की कोशिश ना करे ममत को कि दिल्ली के बारे में का है आपको विभाजनकारी भाषा बोलना शोभा नहीं देता ये का है ये धंकी तंत्र क्यों है ये बड़ा सवाल है जो असाम के मुख्यमंत्री ने बोला है तो अतीव काल ये धंकी बाजी क्यों ये धंकी बाजी क्यों असाम जलाने की बाद दिल् के जो पुलिटिकल पैचाने वे बहुत हलकी है हिमंता बिश्वासर्मा कॉंग्रिस में थे और उनके खिलाफ भरष्टचार का बहुत बड़ा आरोप एक पूरा किताब बीजेपी ने खुद छापा और उसके बाद हिमंता बिश्वासर्मा ने बीजेपी जॉइन किया और कि उन गुप्त कारणों की वज़ा से उन्हें जो है मुख्यमंती बनाया गया यह जंता के सामने है सवाल यह उठता है कि आज सडक में और कल सडक में जिस तरीके से उपद्र मचाया गया है बीजेपी द्वारा वो देश को असली मुद्दों से कोलकाता में जो असली इसे भी गिरफतार किया तो कोलकाता पुलिस ने गिरफतार किया था पिछले 16 दिन से सीबियाई ने एक भी गिरफतारी नहीं की असली मुद्द यह है कि कानून लाया जाए जिसके तेहत फास्ट ट्रैक कोड द्वारा सीबियाई भी जो है शमता हो दे दी जाए ताके वो को सीधे-सीदे फासी चड़ाया जाए लेकिन यहां पर बीजेपी अपनी राजनीती कर दी लेकिन प्रस्ट मैंने आप से पूछा मंताब इनर्जी बंगाल से लेक्व बंगाल के बंगाल में जो हो रहा है वह पब्लिक कर रही है वह अस्था म को जलाने की बात कर रही है व फिर उद्देन गुहा मंत्री और सांसद वो मैं आपको बता दूँगा क्या आपको लगता नहीं है यह धमकी है इट रिज़ा ब्रेजन थ्रेट नहीं ममता बैनर जी ने शुरुआती दिन से पहले दिन से और लगातार दो तीन दफा इस बात को रिपीट किया है कि जो लोग दिया जाए नियाए फांसी में चड़ाया जाए रेपिस्ट को कड़ा से कड़ा कानून लाया जाए लेकिन आप जो उपद्व मता आ गया चात्ता समाज कर नहीं थे इसका जवाब देखिए अगर बीजेपी को बंगाल की सत्ता हाथी आना है वो चुनाओं के जरीया हाथी आए ना वो बंगाल को जला करके यहां पे लॉइन और सिच्वेशन खराब करके राश्ट्रपती साशन इंपोस करवा के हसत्ते हाथी आएगी यह तरीका है बीजेश बंगाल में एक चुनिंदा सरकारे मरमताय står को बंगाल की जनता ने वोट दिया है अब इहाल में जो इलेक्शन वह इस साल इलेक्शन वह उसमें वोट दिया मंताबेनरजी का यह बहुत बड़ा बयान है कि दिल्ली भी जलेगी, आसाम भी जलेगा और नौर्टीस्ट भी जलेगा और मोधी की कुर्सी भी हिल जाएगा देखे तौसीफ खान ने कहा कि बंगाल की बिल्कुल मैं जवाब देता हूं तौसीफ खान ने कहा कि बंगाल की जनता ने ममता जी को चुन कर भेजा है बिल्कुल अगर किसी को कहरें श चुनावी हिंसा खतम हो चुकी है किवल एक ही राज्य बचा है जहां चुनावी हिंसा की खबरे आती हैं और जिस दिन वो हिंसा पर भी पूर लगाम लग जाएगा यह निश्चित मानिये कि उसके बाद त्रडमूल कॉंग्रेस की सरकार नहीं रहेगी यहां बात मैं इसलिए भी वेदना के साथ भी कहता हूँ और प्रामण इक्ता के साथ भी कहता हूँ ममता जी जब हम लोगों के साथ थी तो उन्होंने ये बताया था कि कमनिस्टों की सरकार ने उनके उपर इस धंक से लाटियां बरसाई थी कि उन्हें मृत समझ कर वो लोग चले गए थे अगर उ तो उस आरोपी को दूसरा कॉलिस दिया जाता है उसके बाद उसे सुसाइड बताया जाता है उनके माता पिता को मिलने नहीं दिया जाता है क्राइम सीन को पूरी तरीके से डिस्टर्ब किया जाता है तोड़ फोड किया जाता है जिसके बारे में सुप्रीम कोर्ट कहता है क आपने सबूत तो नश्ट कर दिये और उसके बाद धमकाया जाता है और उसके बाद आज मुख्यमंत्री भी एक प्रकार से धमकाने वाली भाशा बोलती है उसके बाद आपको लगता है कि ये कोई इमानदारी की बात मैं दर्शकों से कहना चाता हूँ सम्विधान कितने बड़े खत्रे में है बंगाल में देखे और उससे बड़ी बात जो बात आज ममताव अनर्जी जी ने बोली है जिस पे हिमनताव श्रमा जी ने बोला है देखे वो तरणमूल कॉंग्रेस एक रिजिनल पार्टी है इसका पशिम बंगाल के बाहर तो कोई प्रभाव नहीं हम मान सकते हैं थोड़ा बहुत प्रभाव इनका असाम में हो ये यूपी बिहार और बंगाल में तो इनका कुछ भी नहीं है तो किस आधार पे ममताव अनर्जी जी ने बोला है जो कि यूपी बिहार दिल्ली और असाम में आग लगाने की छमता रखते हैं ये समझने वाली बात है बीजेपी बंगाल चीज सुर जो कुछ बताये जा रहा है उससे कहीं अधी लंबीर चुरौती बढ़ा बयाना है कि रास्ट विरोधी बयान है ममता बेनर जी का रास्ट को लगता है सुदान चुत्रवेदी क्योंकि आप मेंबर आफ पार्लेमेंट हैं सवाल ये है कि मेरे पास एक बड़ी लिस्ट है लंबी चौड़ी लिस्ट है चाहे वो अरूप चक्रवरती सांसद हो चाहे वो उद्देन गुहा मंत्रियों ममता सरकार के जो तमाम लोग धं उनकी बरे अंदाज में कोई डॉक्टर को धंका रहा है कोई कह रहा है कि किसी ने अकर ममता बेनर जी की का इस्तीफा मांगा या उन पे उंगली भी उठाई तो उनकी उंगलियों को पहचारना होगा उनको तोड़ने का इंतजाम करना होगा ये मंत्री कह रहा है वीजा नहीं मिलेगा और ये सिर्फ एक बात नहीं है हम ये बात पहले भी बोल चुके हैं अमीज जी त्रणमूल कॉंग्रेस का वकील कौन है वकील है कपिल सिब्बल जो राजस्वादी पार्टी के सपोर्ट से येस और लंबे समय तक मंत्री रहे कॉंग्रेस के पुना द वाधियों और आतंक वाधियों के बचाव के लिए विख्यात या कुख्यात हैं वो आज त्रणमूल कॉंग्रेस सरकार की तरफ से एक प्रकार से